Hey guys, Captain is back again after so long. How are you guys? I hope you are doing well. और गाइज आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं jio games cloud के बारे में। जी हाँ guys, Jio games cloud launch हो चुका है और वो अभी बीटा स्टेज में है, फिर भी आप उसको फ्री में चेकआउट कर सकते हो, वहाँ पे जाके गेम्स खेल सकते हो आप। So basically Jio games cloud है क्या? jio games cloud एक cloud gaming service है जहाँ से आप किसी भी डिवाइस से, यानी कि अपने स्मार्टफोन्स हो गए, पीसी हो गया, फिर सेटअप बॉक्स हो गया, वहाँ से आप गेमिंग कर सकते हैं। जो भी लिस्टेड गेम्स वहाँ पे होंगे वहाँ से आप वो गेम्स खेल सकते हैं। ऐसी cloud gaming services already exist करती हैं, जैसे कि एनवीडिया प्रोवाइड करता है, गूगल ने स्टेडिया करके गेमिंग क्लाउड सर्विस शुरू की थी, पर वो अभी उन्होंने डिसकंटिन्यू कर दी। पर इंडिया में बढ़ते गेमिंग की वजह से jio ने ये कदम उठाया है कि jio games cloud करके सर्विस उन्होंने लॉन्च कर दी है। इससे सबसे बड़ा फ़ायदा उनको होगा जिनके पास अच्छा गेमिंग कंप्यूटर नहीं है या फिर जिनके पास अच्छा गेमिंग डिवाइस नहीं है। इस सर्विस को यूज़ करने के लिए आपको बस एक अच्छे इंटरनेट कनेक्शन की ज़रूरत है। और jio games cloud रन करने के लिए आपको उन्होंने लिमिट दी है 20 Mbps का स्पीड आपको आपके पास होना ज़रूरी है। तो गाइज ये cloud gaming वर्क कैसे करता है? तो गाइज देखो, कोई भी गेम होता है या फिर अभी पहले गेम्स CD में या फिर कैसेट्स में बेचे जाते थे, आप सीधा हम किसी लॉन्चर से डाउनलोड करके फिर अपने सिस्टम से रन करते हैं। तो गाइज आपको कोई भी गेम खेलने के लिए आपको पहले गेम फाइल्स डाउनलोड करनी पड़ती है आपके कंप्यूटर पे या फिर आपके डिवाइस पे। और आज जिस तरीके की गेम्स बन रही है उससे खेलने के लिए आपको उसको डाउनलोड करने के लिए आपके पास स्टोरेज भी अच्छा खासा होना चाहिए और उसको डाउनलोड करने में वक्त भी बहुत ज़्यादा जाता है। एग्जाम्पल के लिए आपको मैं बता सकता हूँ कि GTA 5 जैसी गेम आपको खेलने के लिए एटलीस्ट आपको 100+ GB की स्टोरेज लगती है। तो cloud gaming क्या करता है कि आपको गेम फाइल सिस्टम पे डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको उस जो गेमिंग सर्विस है वहाँ पे लॉगिन करना है, आपको वहाँ पे रजिस्टर होना है और जो भी गेम्स है वहाँ पे लिस्टेड होंगे वो आप वन क्लिक करके वो गेम्स क्लाउड पे रन होंगे और आप यहाँ से उसको ऑपरेट करके खेल पाओगे। जैसे कि आपको गेम्स की फाइल डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है तो आपका स्टोरेज भी बच जाता है और उसको डाउनलोड करने का वक्त भी। और जाइए वहाँ पे लॉगिन कीजिए और जो भी वहाँ पे गेम्स लिस्टेड है वो आप डायरेक्टली खेल सकते हो, क्योंकि वो उनके क्लाउड सर्वर पे रन होते रहते हैं। तो आपको कोई भी हाई बजट गेमिंग कंप्यूटर या डिवाइस लेने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए गाइस, इस सर्विस को हम खुद ट्राई करते हैं अभी। तो इस jio games cloud service को मैं अपने पीसी पे गूगल क्रोम ब्राउज़र पे टेस्ट करने जा रहा हूँ गाइस। तो गाइस हमने क्रोम ब्राउज़र खोल लिया है और चलो सर्च मारते हैं Jio games cloud. Okay, first search box में ही, फर्स्ट सर्च आंसर में ही आ चुका है jio games cloud. क्लिक करते हैं। ओ ओके, ओ देखो, देख सकते हैं आप, उन्होंने वेबसाइट के जो लोगो है, jio games cloud का जो लोगो है बीटा, अच्छा ये बीटा फेज में है वैसे, और जैसे कि मैंने बताया था। और यहाँ पे उन्होंने ग्रीन, थोड़ा सा ग्रीन कलर का लोगो बनाया है, ठीक है, क्योंकि jio का रेड और ब्लू अभी इन्होंने ग्रीन में थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट किया है। और गाइस ये देख रहे हो, ये चीज़ देख रहे हो आप, ये देखो, ये जो टेंटेकल्स या फिर ऐसे कुछ स्पॉट्स या फिर ये डॉट्स जो है जहाँ से लाइन से कनेक्ट हो रहे हैं, वो जैसे जैसे माउस कर्सर लेके जा रहा हूँ वैसे वैसे वो फैल रहे हैं। और अगर आप क्लिक करोगे तो और स्प्रेड हो रहे हैं। देखो ये थोड़ा सा क्रिएटिव यूज़ किया है इन लोगों ने। यहाँ पे लिखा है देखो, home button, about us, get started, FAQ, contact, games और गेम्स। यहाँ पे हमने गेम्स टैब पे क्लिक करूँगा, गेम्स में जाके देखते हैं, ठीक है। तो गेम्स में हमें कौन कौन से गेम्स दिखाई दे पड़ते हैं, चलो चेक करते हैं। Find games you love and the ones you have never played. Okay, browse games, immersive and exciting games from various genres on devices you already own, including hundreds of popular gaming titles with regular new updates. जो इन्होंने गेम्स अक्वायर किए हैं वो सारे यहाँ पे उनके जो पोस्टर्स हैं यहाँ पे हमें दिखाई दे रहे हैं। पहला ही गेम जो दिखाई दे रहा है योका लेली। अच्छा, ये गेम शायद इपिक गेम्स में मैंने देखा था। Okay, wonder boy, who wants to be a millionaire. Okay, triple A title की बात करूँ तो मुझे कोई ट्रिपल ए टाइटल नहीं यहाँ नहीं दिखाई दे। अनसर्टन मैंने देखा है, शायद अनसर्टन गेम खेल सकते हैं। ओके, I think 50-60 game है, 50 to 55 to 50-60 games मुझे यहाँ दिखाई दे पड़ रहे हैं। पर ये बहुत सारे बेसिक्स गेम्स हैं, इसमें से कोई भी ट्रिपल ए टाइटल नहीं है। तो फिर भी अच्छी शुरुआत है। उन्होंने कुछ गेमिंग्स या फिर गेमर्स, इंडियन गेमर्स के लिए सोचा तो सही कि चलो हम एक jio games cloud ही बना देते हैं, जो भी गेम्स खेलना चाहता है, क्योंकि उनको पता है कि गेमिंग अभी थोड़ा बूस्ट हो रहा है इंडिया में, तो उसी हिसाब से उन्होंने थोड़ा सा एक पहल की है। jio की तरफ से अच्छी पहल है। प्ले now, अच्छा प्ले now पे क्लिक करूँ तो क्या होता है देखते हैं। प्ले now, अच्छा हमको यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर रजिस्टर करवाना पड़ेगा। Welcome to Jio games, please enter your mobile number to receive OTP। Okay, mobile number enter करता हूँ, कंटिन्यू करते हैं। अपने सेलफोन पे OTP आएगा, वो OTP आपको डालना है वहाँ पे। ऑब्वियसली मैं हाइड करूँगा अपना OTP। Verify करने के बाद क्या होता है देखते हैं। ओके, हम आ चुके हैं jio games cloud beta. और यहाँ पे अगर मैंने जो जिस गेम पे क्लिक किया था अनसर्टन, ठीक है, मुझे यहाँ वही जो गेम्स है वो लिस्टेड जो गेम्स थे वो यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। और भी बहुत सारे गेम्स कमिंग सून में लिखा है उन्होंने। ट्रिपल ए टाइटल्स जो बोल रहे हैं वो लोग, वो क्लेम कर रहे हैं कि ट्रिपल ए टाइटल्स भी यहाँ पे आएंगे, तो शायद वो एक्वायर करने में उनको थोड़ा टाइम जाएगा, तो यहाँ पे लिस्टेड होंगे तो उसी तरह से हम खेल सकते हैं। पर मुझे अनसर्टन थोड़ा सा अच्छा लग रहा है, मतलब मैं ट्राई करता हूँ ये खेलने की। Apply for early access, okay, तो हमें अर्ली एक्सेस के लिए अप्लाई करना पड़ेगा पहले। तो यहाँ पे अगर मैं apply for early access click करूँगा तो अर्ली एक्सेस के लिए वो लिस्टेड हो जाएगा। Jio Games Cloud is currently available for limited customers, please apply for early access program to try the service. Okay, तो मैं क्लिक कर रहा हूँ अप्लाई फॉर अर्ली एक्सेस के लिए, देखते हैं। अच्छा, हमें पूरा यहाँ पे अपना डिटेल्स भरने हैं, full name, email ID, date of birth, male female, और अपना नंबर तो हमने ऑलरेडी दे चुके। चलो हम सबमिट का बटन दबा रहे हैं अभी। Register successfully, thank you for applying for early access to Jio Games Cloud, we have received your request, you will be whitelisted soon, please try logging back, please try logging back in after 5 minutes. Okay, 5 minute बाद हम वेट करके फिर देखते हैं हमें एक्सेस मिला है कि नहीं। ओके, मैंने क्लिक किया प्ले now पे और शायद मुझे गेम की एक्सेस या फिर खेलने की एक्सेस मिल चुकी है। और ये देखो नेटवर्क सर्वर पे कनेक्टिंग करके सीधा लॉन्चिंग गेम करके आया। और देखते हैं jio games cloud, ये लोडिंग स्क्रीन है। तो एक तरह का देखो 720p हमको ये मिल रहा है फिलहाल रेजोल्यूशन। अच्छा, 1080p भी है। गेम स्टार्ट हो चुका है गाइज। मैं और थोड़ा क्वालिटी पुश कर रहा हूँ 1080p, और मेरा जो स्पीड दिखा रहा है 8 Mbps, तो मैं और बढ़ा देता हूँ उसको। और गेम स्टार्ट हो चुका है गाइज, हम लिटरली खेल पा रहे हैं इसको अभी। देखते हैं किस तरह से और कितना FPS आता है। The uncertain light at the end game चालू हो चुका है। अगर यहाँ पे अगर साउंड की बात करें तो मैं साउंड म्यूजिक वॉल्यूम कम करना चाहूँगा। ठीक है, मैंने पूरा ही कम कर दिया। सबटाइटल्स ऑन है। थोड़ा सा ब्लरीनेस तो है, मतलब जैसे हम पीसी पे गेम्स खेलते हैं वैसा क्लैरिटी थोड़ा सा नहीं दिख रहा है मुझे, पर फिर भी ग्राफिक्स की सेटिंग देखते हैं। चलो देखो ग्राफिक्स का रेजोल्यूशन जो है जो कम है, इसलिए शायद वो दिख नहीं पा रहा होगा। तो मैं यहाँ पे रेजोल्यूशन अगर मैं क्लिक किया तो, कर रहा हूँ तो रेजोल्यूशन बढ़ाने का मुझे ऑप्शन शायद नहीं आ रहा है, क्योंकि ये 720p पे रन हो रहा है।
तो देखते हैं, मैं अप्लाई कर रहा हूँ। फुल स्क्रीन का ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है, पर फुल स्क्रीन का ऑप्शन नीचे भी दिया गया है। अच्छा, हम सेटिंग यहाँ से चेंज नहीं कर सकते शायद, क्योंकि मैं ग्राफिक्स में जा रहा हूँ। देखिए मैं क्लिक कर रहा हूँ फिर भी कुछ हो नहीं रहा वहाँ पे, मतलब कुछ रेजोल्यूशन कम या ज़्यादा नहीं हो पा रहा है। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ ऑफ ऑन, ये भी नहीं हो रहा है। तो लो ग्राफिक की सेटिंग शायद हम कम ज़्यादा नहीं कर सकते। कोई ना, अदर सर्टन हम गेम तो स्टार्ट करते देखते हैं हमें कितना FPS मिलता है अच्छे से। लोडिंग स्क्रीन पे था वो।
Midway through the 22nd century, robots developed and maintained by the USS Corporation suddenly turned against humanity.
Okay, तो हम लैंडिंग पेज पे आ चुके हैं। टीम लीज टीम सिमरो काफ़ी बढ़िया चल रहा है वैसे देखा जाए तो। हल्के हल्के से इनपुट लैग्स की तरह मुझे दिख रही है, पर देखते हैं एक्चुअल गेम प्ले कैसा होता है हमारा। अच्छा, ये टाइटल आ चुका है, the uncertain light at the end.
There's no time, Em. Saw some cops down the block. Probably the neighborhood patrol.
Okay
Have you got the list?
No, but we know what we need. Vera was up all night. If we don't find something to break the fever, sooner or later someone's gonna hear her crying. That's priority number one.
Brian still isn't sleeping, and Alex's leg is making him even crankier than normal. We should find something for them too.
Definitely. We'll cover more ground if we split up. Let me know what you find.
You got it.
ठीक है, हमारा गेम प्ले स्टार्ट होने वाला है। Interaction, approach the active point and choose an action from popup menu by holding down the left mouse button and dragging the pointer. Okay, ओहो देखिए guys, I am playing first time on Jio Games Cloud on my browser, Chrome browser. और गेम तो सही चल रहा है। FPS का पता नहीं मुझे, शायद FPS counter मैंने यहाँ पे कैसे ऑन करते हैं मुझे देखना पड़ेगा कि FPS counter कैसे ऑन कर सकते हैं हम लोग। अच्छा, ये देखो क्लिक करके ड्रैग करना है।
That was too close for comfort.
Okay, तो ये उठा कैसे पिक कर सकते हैं? हाँ ओके, ये शायद पिक कर रही है कुछ।
Damn it, just my luck.
Lag तो है, इनपुट लैग तो है, वो आपके नेटवर्क पे डिपेंड करता है शायद, या फिर जो गेम है वो ऑप्टिमाइज नहीं है क्लाउड के हिसाब से मे बी। तो ये देखो आपको हल्का सा लैग तो मिलेगा ही, हल्का सा नहीं ज़्यादा ही मिलेगा थोड़ा सा। जो स्मूथ गेमिंग जो हम करना चाहते हैं या फिर कर सकते हैं। देखो या ये शायद नेटवर्क की या फिर सर्वर की जो स्टेबिलिटी है उनके हिसाब से वो मुझे अभी फ़िलहाल मिल रहा है जो कुछ भी है।
ये शायद Okay,
Hello, Mr. Cash Register. How's retirement treating you?
अच्छा चार्ज करना है। ओके ये प्लग इन करेगी केबल को I think computer से। यहाँ से चलते हैं। ये ओ एक और डोर खुला।
So, what have we got here?
अच्छा ये डोर अनलॉक है, सॉरी ये डोर लॉक है।
I can't open the door, not when it's blocked like this.
अच्छा लैग तो है, मैं श्योरली बता सकता हूँ लैग है।
It's the manager's office. Probably something useful inside. Only problem?
अच्छा
It's locked. There's no way I'm getting inside without a keycard.
Okay, की कार्ड चाहिए हमें। इस डोर में आराम से जा सकते शायद।
I don't think I'll find medical supplies in there.
हमें मेडिकल सप्लाईज लेने यहाँ से।
Nope, not the time, Emily.
ये भी लॉक्ड है।
It's a rec room. The door's locked. How to get inside?
मुझे दरवाजे खोल के अंदर जाने के लिए कुछ ढूंढना पड़ेगा, कुछ ऑप्शन। तो उसके लिए हम क्या दे सकते हैं हमें? तो मुझे तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अच्छा देखते हैं यहाँ पर वापस ग्राफिक का सेटिंग अगर मैं चेंज करना चाहता हूँ, नहीं कर सकता मैं यहाँ पे अभी भी। तो सेटिंग्स इन्होंने फिक्स रखी है। नहीं नहीं, रेजोल्यूशन कम करा तो भी आपको थोड़ा सा इनपुट लैग दिखाई देगा ही। तो jio इस चीज़ को कैसे लेता है मैं देखना चाहूँगा इन फ्यूचर, क्योंकि जो cloud gaming है उसमें अगर स्विच करना है किसी गेमर को, या फिर जिसके पास अच्छा पीसी नहीं है, या फिर अपने पीसी पे वो ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करना चाहते हैं gaming PC के लिए, तो cloud gaming is a best option.
I don't think I'll find medical supplies in there.
पर अगर वो सर्विस ठीक है तो, मतलब तो सर्विस अच्छी से चल रही है, फिर फ़िलहाल तो मैं इसके बारे में कुछ नहीं कहना चाहता, मतलब कह नहीं सकता, क्योंकि ये अभी बीटा फेज़ में है, तो इसको इम्प्रूव करने में और थोड़ा समय जाएगा। तो देखते हैं jio इस बात को कैसे लेते हैं कि अगर इंडिया में उनको cloud gaming एस्टेब्लिश करनी है अपनी खुद की कंपनी इंडिया की, तो इस तरीके से वो इम्प्लीमेंट करते हैं चीज़ों को। फ़िलहाल जिसको जो कोई भी इस चीज़ का टेस्ट करना चाहता है या फिर जो ये छोटे छोटे गेम्स खेलना चाहता है, तो वो फ़िलहाल अवेलेबल है। एक्सेस आपको 5 मिनट में मिल जाता है, मुझे भी मिल गया था, 5 मिनट के पहले ही मिल गया था और मैंने खेलना भी स्टार्ट कर दिया। तो ये चीज़ अच्छी है कि jio ने ऐसा कुछ बड़ा सोचा और गेमर्स के लिए अच्छा है। मोबाइल डिवाइसेस के भी गेम्स है, वो भी वहाँ पे भी गेम्स खेल सकते हैं, यहाँ पे भी खेल सकते हैं ब्राउज़र पे या फिर पीसी पे, जो कंसोल है शायद वहाँ पे भी खेल सकते हैं।
तो ये चीज़ धमाकेदार है। jio ऑलवेज कुछ नया करने की कोशिश करता है। jio ने टेलीकॉम <laughs> इंडस्ट्री में या फिर इंटरनेट की जो इंडिया में है वो बूम लाया था और ये गेमिंग के लिए अच्छा है। jio ने jio game cloud लाया है, अच्छी बात है। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही गाइज, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए कैप्टन SSF signing out.